हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से हो गए। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। दोस्तों, इस वीडियो में हम कंपैरिजन करेंगे इलेक्ट्रिक गीज़र्स का और गैस गीज़र्स का, क्योंकि दोस्तों बाज़ार में जब हम गीज़र लेने जाते हैं तो हमें दो ऑप्शन दिए जाते हैं, क्या आपको बिजली से चलने वाला गीज़र चाहिए या गैस पे चलने वाला गीज़र चाहिए। तो हम यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं और कई बार गलत चुनाव कर लेते हैं, क्योंकि हमें चाहिए Gas Geyser होता है या फिर हमारे लिए बेटर Gas Geyser होता है और हम खरीद लाते हैं इलेक्ट्रिक गीज़र। इसी के उलट कई बार हमें Electric Geyser चाहिए होता है, लेकिन हम सेल्समैन की बातों में आकर Gas Geyser खरीद लाते हैं। तो हमें ये पता होना चाहिए कि दोनों में डिफरेंस क्या है और हमारे लिए हमें कौन सा चूज़ करना चाहिए। इस वीडियो में 10 पॉइंट्स के ऊपर दोनों गीज़र्स को कंपेयर करेंगे ताकि हर एक चीज़ का कंपैरिजन हो जाए। तो सबसे पहले बात स्टार्ट करेंगे प्राइस से। दोस्तों, प्राइस के मामले में आपको इलेक्ट्रिक गीज़र महंगे पड़ेंगे, क्योंकि अगर आप एक एवरेज फैमिली साइज़ लेते हो, जैसे कि 3 लोगों की फैमिली है या 4 लोगों की फैमिली है, तो उसके लिए आपको कम से कम 10 से 15 लीटर का गीज़र लेना ही पड़ेगा और वो गीज़र आपको 6000 से लेकर 9000 के बीच में मिलेगा। और इसी के विपरीत अगर गैस गीज़र्स की बात करें तो वो काफ़ी ज़्यादा किफ़ायती होते हैं। दोस्तों, आपको अच्छे से अच्छा Gas Geyser 5000 5500 की रेंज में मिल जाएगा और स्टार्टिंग रेंज इनकी 2500 से शुरू हो जाती है। तो प्राइस के मामले में स्लाइटली हाई होता है रेट इलेक्ट्रिक गीज़र्स का। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की और वो है लुक्स। दोस्तों, लुक्स के मामले में इलेक्ट्रिक गीज़र्स में काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको अवेलेबल होते हैं। कैपेसिटी के हिसाब से लुक्स भी चेंज होती रहती हैं। अगर आप ज़्यादा कैपेसिटी वाला गीज़र लेते हो तो वो थोड़ा बल्की रहेगा, जबकि आप छोटी कैपेसिटी वाला लोगे तो वो थोड़ा सा स्लिम रहेगा, कॉम्पैक्ट रहेगा। तो अब आपको ये देखना है कि आपको कितनी कैपेसिटी का लेना है। हालांकि फिर भी बड़ी से बड़ी कैपेसिटी में इतने अच्छे डिज़ाइन अवेलेबल हैं, कोई स्क्वायर शेप में है, कोई रेक्टेंगल शेप में है, कोई सिलेंड्रिकल शेप में है, कोई ओवल शेप में है, तो कई तरह के आपको मॉडल मिल जाएंगे। तो लुक्स के मामले में कोई कमी नहीं है इलेक्ट्रिकल गीज़र्स में। और वहीं मैं बात करूं गैस गीज़र्स की, तो एक बेसिक लुक में वो आते हैं। चाहे कोई भी कंपनी का आप Gas Geyser ले लीजिए, उसकी लुक एक बराबर ही रहेगी। चौरस सा डब्बा होता है, उसके अंदर आपको 2-3 नॉब मिल जाएंगे या डिस्प्ले मिल जाएगा कुछ मॉडल्स में, मतलब ओवरऑल लुक आपको चौरस सा डब्बा ही मिलेगा। और तो अगर आप चाहते हैं कि आपके बाथरूम का लुक ख़राब ना हो और वहाँ पे जो गीज़र लगा हो वो ट्रेंडी लुक का होना चाहिए, तो आपको इलेक्ट्रिक गीज़र ही लेना पड़ेगा। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट के ऊपर और वो है साइज़ या फिर स्पेस। दोस्तों, इलेक्ट्रिक गीज़र थोड़े से बल्कि होते हैं, जैसे कि मैंने बताया कैपेसिटी होती है अलग अलग। तो अगर आप बड़ा साइज़ लेते हो, एवरेज फैमिली के लिए 10, 15 या 20 लीटर का तो लेना ही पड़ेगा, तो वो काफ़ी बल्कि हो जाता है, स्पेस लेता है वो, क्योंकि उसको बाथरूम के अंदर ही इंस्टॉल करना होता है। तो इसके लिए थोड़ा सा बड़ा बाथरूम आपका होना चाहिए, तभी आप इतना बड़ा गीज़र उसमें लगवा पाओगे।
लेकिन अगर मैं बात करूं गैस गीजर्स की तो वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट होते हैं, वो बिल्कुल स्लिम होते हैं, दीवार के साथ बिल्कुल चिपक जाते हैं, बिल्कुल भी जगह नहीं लेते वो। और इनको बाथरूम के अंदर लगाना एडवाइस नहीं किया जाता, इसको बाहर ही लगाना एडवाइस किया जाता है। लेकिन अगर आप अंदर भी लगाते हो तो भी ये काफ़ी जगह नहीं लेते, बहुत ही कम जगह लेते हैं और कॉम्पैक्ट होते हैं। लेकिन दोस्तों गीज़र तो बहुत कॉम्पैक्ट होता है, लेकिन साथ में सिलेंडर को भी आपको कैरी करना होता है, क्योंकि सिलेंडर से ही उसमें इनपुट जाएगी, फ्यूल जाएगा, तभी वो पानी को गर्म करेगा। तो यहाँ पर स्पेस की अगर हम बात करें तो सिलेंडर को भी स्पेस चाहिए होता है। अब वो चाहे आप बाथरूम में रखें या किचन से ही कनेक्शन ले रहे हैं, तो कहीं से भी ले रहे हैं, सिलेंडर को स्पेस चाहिए ही चाहिए। जबकि इलेक्ट्रिक गीजर्स में ऐसा कोई भी फंडा नहीं है, वो सिर्फ गीजर ही जितना स्पेस लेता है लेता है, उसके बाद कोई एक्स्ट्रा नहीं है उसके साथ चीज़ जो स्पेस लेगी। अब आता है चौथा पॉइंट और वो है दोस्तों हीटिंग टाइम, यानी कि पानी गर्म होने में कौन ज़्यादा समय लेता है। दोस्तों इलेक्ट्रिक गीज़र जो कि 15 लीटर कैपेसिटी के साथ आप लेंगे या 25 लीटर का लेंगे तो वो टाइम लगाएगा इतने पानी को गर्म करने के लिए। जैसे इमर्शन रॉड्स होती हैं, बाल्टी में हम लगाते हैं रॉड को तो वो टाइम लगाती है, इसी तरह से गीज़र भी टाइम लगाता है। अच्छे से अच्छा गीज़र भी 15 या 20 मिनट लगाता ही लगाता है। लेकिन गैस गीज़र्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको इंस्टेंट हॉट वाटर मिलता है। जैसे ही आपने टैप खोला आपका गीज़र ऑन हो जाता है और थोड़ा सा ठंडा पानी निकलने के बाद, यानी कि एक मग पानी निकलने के बाद आपको हॉट वाटर मिलना स्टार्ट हो जाता है और आपको हॉट वाटर मिलता रहता है, जितना चाहें आप ले लो, 10 लीटर ले लो, 20 लीटर ले लो। तो अगर आपको इंस्टेंट हॉट वाटर चाहिए तो गैस गीज़र बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहते हैं इस मामले में। अब आता है पांचवा पॉइंट और वो है यूजिंग कन्वीनियंस, किसको यूज़ करना ज़्यादा आसान है। दोस्तों इलेक्ट्रिक गीजर्स को यूज़ करना काफ़ी आसान है क्योंकि एक स्विच लगा है, बस जाके आपको उसको दबाना है और बंद करना है। हालांकि कुछ मॉडल्स ऐसे हैं जो वाईफाई इनेबल्ड हैं, उनमें तो आपको ये भी नहीं करना, आप अपने मोबाइल से शेड्यूल कर दीजिए, अपने आप गीज़र ऑन होएगा और अपने आप ऑफ हो जाएगा। लेकिन दोस्तों गैस गीज़र्स में ऐसा नहीं है। गैस गीज़र्स में आपको जाकर टैप खोलना पड़ता है और पानी फिर आएगा उसमें गर्म। लेकिन दोस्तों यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि टैप तो आपको इलेक्ट्रिक गीज़र में भी खोलना ही पड़ेगा, गर्म पानी तो आपको तभी मिलेगा। तो यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि गैस गीज़र्स और इलेक्ट्रिक गीज़र्स दोनों बराबर ही हैं यूजिंग कन्वीनियंस के मामले में, लेकिन गैस गीज़र फिर भी एक स्टेप आगे हैं क्योंकि वहाँ पर आपको सिर्फ टैप ही खोलना है, उसको ना ऑन करना है ना ऑफ करना है। लेकिन इलेक्ट्रिक गीज़र्स में आपको ऑन ऑफ भी करना पड़ता है। अब बात करते हैं अपने छठे पॉइंट के ऊपर और वो है दोस्तों वाटर की कैपेसिटी, यानी कि कितना पानी गर्म कर सकता है कौन सा गीज़र। दोस्तों इलेक्ट्रिक गीज़र्स में टैंक होता है और टैंक कितने लीटर का है उतना ही पानी वो गर्म हमें दे पाएगा। अगर वो 10 लीटर का गीज़र है तो 10 लीटर पानी आपको गर्म मिल जाएगा और उसके बाद अगर आपको इंस्टेंट पानी मतलब लगातार चाहिए तो आपको ठंडा ही पानी मिलेगा। लेकिन गैस गीज़र्स में ऐसा नहीं होता है दोस्तों, उसमें आपको रनिंग वाटर को गर्म करके दिया जाता है, तो आप जितना चाहे पानी उसमें से निकाल लीजिए, आपको गर्म मिलता ही रहेगा। और एक बात आप नोट कीजिएगा कि जब आप गैस गीज़र को यूज़ करते हो तो स्टार्टिंग में थोड़ा कम गर्म पानी आपको मिलता है, लेकिन जैसे जैसे आप गीज़र को ऑन रखते हो और पानी लेते रहते हो तो पानी का जो टेम्परेचर है वो काफ़ी हाई हो जाता है। तो यानी कि इससे आप बिना रुके 10, 15, 20 लीटर पानी भी निकाल सकते हो। तो गर्म पानी करने की कैपेसिटी लिमिटेड होती है इलेक्ट्रिक गीज़र्स में और अनलिमिटेड होती है गैस गीज़र्स में। अब आता है दोस्तों सातवां पॉइंट और वो है एक्सपेंसेस। दोस्तों खर्चा कितना आएगा? दोस्तों आप सब जानते हो कि इलेक्ट्रिक गीज़र हैं वो इलेक्ट्रिसिटी से चलेंगे और उनके अंदर एक हीटिंग एलिमेंट लगा होता है। अब वो कितने वॉट का है, 2000 वॉट का है, 3000 का है, 4500 है, कितने वॉट का हीटिंग एलिमेंट लगा हुआ है और उस गीज़र की कैपेसिटी कितनी है, वाटर टैंक कितना बड़ा है, उस हिसाब से उसकी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होती है। लेकिन दोस्तों गैस गीज़र्स में ऐसा कुछ भी नहीं है। उसमें आपको जितनी गैस 6 लीटर पानी निकालने में लगेगी उतनी ही गैस 10 लीटर पानी निकालने में लगेगी, यानी कि गैस का जो फ्लो है वो उतना ही रहता है। अगर आप गीज़र को ज़्यादा चलाओगे तो ज़्यादा गैस लगेगी और कम चलाओगे तो कम गैस लगेगी। लेकिन यहाँ पर एक बात बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली है कि अगर आपके पास सपोज़ 15 लीटर का गीज़र है और आपने 10 लीटर पानी उसमें से यूज़ कर लिया तो 5 लीटर पानी गीज़र में पड़ा रहेगा। अब अगर आप उसको यूज़ नहीं करते हो तो 4-5 घंटे बाद वो पानी नॉर्मल हो जाएगा, यानी कि ठंडा हो जाएगा और उसको गर्म करने में जो एनर्जी लगी है, जो पावर लगी है, वो वेस्ट हो जाएगी। लेकिन गैस गीज़र्स में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, एनर्जी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होती, गैस बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होती। आप जितना पानी निकालते हो, जितना आपने यूज़ करना है, बस उतना ही पानी गीज़र्स में से आएगा। तो एक्सपेंस के मामले में गर्म पानी और उसको गर्म करने में लगने वाली इलेक्ट्रिसिटी का वेस्टेज होता है इलेक्ट्रिक गीज़र्स में, जबकि गैस गीज़र्स में कोई भी वेस्टेज नहीं होता, ना गर्म पानी का और ना ही उसको गर्म करने के लिए जो एलपीजी गैस लग रही है उसका। अब बात करते हैं दोस्तों आठवें पॉइंट की, और वो है सेफ्टी, क्योंकि सेफ्टी दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दोस्तों वैसे तो दोनों ही टाइप के गीज़र काफ़ी ज़्यादा सेफ़ होते हैं। अगर मैं एक एक करके बताऊं तो इलेक्ट्रिक गीज़र में दोस्तों सभी तरह के सेफ्टी फीचर्स आपको मिलते हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी शिकायत आती है कि करंट लग रहा है उससे या कोई शॉर्ट सर्किट हो गया, क्योंकि बिजली से चलने वाली चीज़ है और हैवी लोड पे चलती है तो कभी-कभार ऐसी दिक्कत आती है। लेकिन यहाँ पर प्लस पॉइंट ये है कि अगर आपके घर में बच्चे हैं तो इलेक्ट्रिक गीज़र काफ़ी ज़्यादा सेफ़ रहते हैं बच्चों के लिए, क्योंकि एक तो हाइट पे लगे होते हैं और जनरली इनके जो स्विच होते हैं जिनको हम ऑन ऑफ करते हैं वो भी हाइट पे ही लगे होते हैं, तो बच्चों की पहुंच से वो दूर ही रहते हैं।
लेकिन अगर मैं बात करूं गैस गीज़र्स की, तो दोस्तों गैस गीज़र्स में भी काफ़ी अच्छे फीचर्स होते हैं। जब आप टैप खोलते हो तभी गैस ऑन होती है, तभी गीज़र ऑन होता है, अदरवाइज़ वो बंद ही रहता है। तो ऐसे में फीचर्स तो सारे हैं सेफ्टी के, लेकिन फिर भी एलपीजी गैस से वो चलता है, सिलेंडर रखा हुआ है नीचे, तो अगर आपके घर में बच्चे हैं तो वो रिस्की हो सकता है। बाई चांस बच्चों ने खेलते खेलते किसी चीज़ से पाइप को काट दिया तो एक बड़ा हादसा हो सकता है। तो इन चीज़ों को आपको ज़रूर कंसीडर करना चाहिए। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो आप गैस गीज़र को बहुत ही ज़्यादा केयरफुली यूज़ करना पड़ेगा आपको। अब बात करते हैं नौवें पॉइंट के ऊपर, और वो है दोस्तों ड्यूरेबिलिटी। क्योंकि जब हम कोई चीज़ ले रहे हैं, पैसे लगा रहे हैं, तो उसकी ड्यूरेबिलिटी भी अच्छी होनी चाहिए। दोस्तों इलेक्ट्रिक गीज़र्स की अगर मैं बात करूं तो काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं, दस दस पंद्रह पंद्रह साल भी वो निकाल जाते हैं और उनकी वारंटी भी कंपनी की तरफ से सात से आठ साल की आपको मिलती है। तो यानी कि काफ़ी ड्यूरेबल प्रोडक्ट होता है। लेकिन दोस्तों उनमें क्या प्रॉब्लम आती है, कई बार शोरा वगैरह जम जाता है या खार वगैरह जम जाती है टैंक के अंदर, क्योंकि उसमें कंटिन्यू वो वर्किंग ही रहता है। बेशक आप गीज़र को ना ऑन करो, लेकिन पानी उसमें से होकर ही आपको सप्लाई मिलती है, क्योंकि उसके कनेक्शन ही ऐसे होते हैं। तो इस वजह से उसके टैंक में खार वगैरह जम जाती है, फ्लोराइड भी कह सकते हो आप उसे। और बात करें गैस गीज़र्स की, तो वो भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं, छः छः सात सात साल कहीं नहीं जाते हैं, बहुत अच्छे से काम करते रहते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। तो ड्यूरेबिलिटी के मामले में दोनों ही प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे होते हैं। अब अगर आपने कहीं पे दस हज़ार लगाए हैं तो आपको दस बारह साल की ड्यूरेबिलिटी मिल रही है, कहीं पर आपने सिर्फ चार हज़ार लगाए हैं तो आपको चार पाँच साल की ड्यूरेबिलिटी मिल रही है। तो मेरे हिसाब से दोनों बराबर हैं अपनी जगह पर। अब बात करते हैं दोस्तों हमारे लास्ट पॉइंट के ऊपर, और वो है इसकी मेंटेनेंस या रिपेयरिंग कॉस्ट। क्योंकि दोस्तों कोई भी चीज़ हमने खरीदी है तो वो ख़राब तो होगी ही, चाहे वो वारंटी पीरियड के अंदर हो चाहे आउट ऑफ वारंटी हो। दोस्तों अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रिक गीज़र्स की, तो दोस्तों इसमें जो रिपेयरिंग कॉस्ट है वो ज़्यादा आती है, क्योंकि महंगा प्रोडक्ट है, ठीक करवाने में भी इसको पैसे ज़्यादा लगते हैं। हाथ लगाने के ढाई तीन सौ रुपये इलेक्ट्रीशियन वैसे ही ले लेता है। हालांकि जल्दी जल्दी कोई प्रॉब्लम आती नहीं है, दो ढाई साल में कभी प्रॉब्लम इसमें आएगी और वो भी छुटपुट प्रॉब्लम होती है, कोई ख़ास बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती है। हाँ, अगर कोई हीटिंग एलिमेंट में प्रॉब्लम आ गई तो, या फिर एनोड रॉड वगैरह ख़राब हो गई तो आपको मोटा खर्चा आएगा, अदरवाइज़ इतना कोई खर्चा आता नहीं है। लेकिन इसमें कुछ बातें ध्यान देने वाली ये हैं दोस्तों कि जब हम एक्स्ट्रा फीचर्स वाला कोई गीज़र ले लेते हैं, जैसे स्मार्ट हो गया या वाईफाई इनेबल्ड हो गया, तो ऐसे जितने फीचर्स हम बढ़ाते जाएंगे तो आप ये मान के चलिए कि उसको ख़राब होने के ज़्यादा चांसेस भी बढ़ते रहते हैं। यानी कि जितने कंपोनेंट अंदर लगते रहेंगे वो ख़राब भी तो कभी ना कभी होंगे ही ना।
और बात गैस गीज़र्स की करें तो दोस्तों इसके जो कंपोनेंट होते हैं वो काफ़ी सस्ते मिल जाते हैं और इसकी रिपेयरिंग कॉस्ट भी सस्ते में पड़ती है। इसकी मेंटेनेंस यानी कि इसको ठीक करने वाला जो आएगा वो ज़्यादा पैसे आपसे चार्ज नहीं करेगा, क्योंकि जो प्रोडक्ट का प्राइस होता है उसी के अकॉर्डिंग ही उसकी रिपेयरिंग कॉस्ट भी होती है। और दोस्तों इसमें एक प्रॉब्लम ये आ जाती है कि इसके पाइप काफ़ी छोटे होते हैं कि जिनमें से पानी होकर गुजरता है, वो तांबे के पाइप होते हैं। तो अगर आपके वहाँ पर हार्ड वाटर है तो उसमें शोरा वगैरह फ्लोराइड वगैरह जम जाता है, जिसकी वजह से ब्लॉकेज हो जाती है पाइप और पानी कम आने लग जाता है। तो उस चीज़ को साफ़ करवाना ही पड़ता है एक या दो सीज़न के बाद। और ये चीज़ में पैसे भी ज़्यादा लगते हैं क्योंकि पूरा का पूरा गीज़र खोल के सर्विस होता है। और गैस गीज़र्स में एक और खर्चा बना रहता है, वो है दो बैटरी सेल लगते हैं जो टॉर्क देते हैं बर्नर को आग जलाने के लिए, तो वो बैटरीज भी आपको एक या दो सीज़न के बाद बदलनी ही पड़ती हैं। लेकिन कोई ख़ास नहीं आती हैं, वो तीस चालीस रुपये की आती हैं, बट खर्चा उसका भी है। तो मेंटेनेंस के मामले में दोनों ही गीज़र ऑलमोस्ट बराबर ही रहेंगे क्योंकि दोनों में ही मेंटेनेंस आपको करानी ही पड़ती है। तो ये थे 10 के 10 पॉइंट। मुझे लगता है कि सभी चीज़ें हमने कवर कर ली हैं इनको कंपेयर करने के लिए। तो दोस्तों कंक्लूजन की अगर मैं बात करूं तो आपको कौन सा लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपके यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम है, कट ज़्यादा लगते हैं, तो आप इलेक्ट्रिक गीज़र अवॉइड ही करिए, क्योंकि बीच में लाइट वगैरह जाती रहेगी तो वो ठीक से परफॉर्म नहीं कर पाएगा और आपको भी गर्म पानी ठीक से नहीं मिल पाएगा। सपोज आपने गीज़र लगाया है और बीच में लाइट चली गई तो आपको गर्म पानी नहीं मिल पाएगा। और गैस गीज़र अगर आपने लगा रखा है तो कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी, बेशक लाइट आ रही है नहीं आ रही है, आपको गर्म पानी मिलता ही रहेगा, क्योंकि अगर जब तक गैस है सिलेंडर में तो आपको पानी गर्म मिलता रहेगा। और वहीं पे इसके विपरीत अगर बात करें तो अगर आपके घर में गैस सिलेंडर की शॉर्टेज है या फिर आपके पास कोई एक्स्ट्रा सिलेंडर ही नहीं है तो आप गैस गीज़र नहीं ले सकते, क्योंकि दोस्तों उसके लिए एक गैस सिलेंडर आपको सेपरेट ही रखना पड़ता है। या अगर आप किचन वाले से भी उसे कनेक्ट करेंगे तो वो फिर जल्दी जल्दी ख़त्म होता रहेगा। तो अगर आपके पास कोई ऐसी दिक्कत है कि सिलेंडर वगैरह की कमी है तो आप गैस गीज़र बिल्कुल भी ना लें, तब आपको इलेक्ट्रिक गीज़र ही लेना चाहिए। दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों टाइप के गीज़र्स के कुछ अच्छे मॉडल्स के लिंक मैंने दिए हुए हैं, आप जाकर चेक कर सकते हैं, प्राइस देख सकते हैं, उनके आपस में उनको कंपेयर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें दोस्तों के साथ, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करो ताकि आने वाले और भी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। मैं मिलूंगा आपको किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू दोस्तों।